दोस्तों मेरे नाम है आश्यर सोनी और आज हम शुरू करेंगे थर्मल एक्स्पांशन का लेक्चर नमबर 2 तो दोस्तों जिसे के मैंने आप लोगों को लास्ट लेक्चर में कुछ कोशन्स दिये थे तो अब जल्दी से हम उन सब कोशन्स को डिस्कस कर लेते हैं तो दोस्तों पहला कुशन आपका ये था कि ये एक हॉलो डिस्क है और इस डिस्क का टेंपरिचर बढ़ाने पर बताईए आरवन क्या होगा इंक्रीज डिक्रीज कॉंस्टेंट या डाटा इंसफिशियंट तो अंसर क्या बोलेंगे हम अंसर होगा इंक्रीज होगा सभी बात शुक्त हों तो क्या बुला जाता देखो सर राटो माइनस रवन तो यह वाली सिर फिल ओई टौर झाल जो है वह सिर अगर मैं बात करूं इस दिस्टेंस के इसका को पता है कि यहां पर एक triangular sheet है जिसके अंदर इस तरह से cavity बनी हुई है और यहां पर बोला है कि यह length L1 है यह length L2 है यह length L3 है और यह length L4 है तो बताइए यह 4 length क्या होगी temperature increase करने पर तो बड़ा आसान कुछ नहीं नहीं तो वही हमको सीधी बात है कि cavity का size भी increase होता है यह मैं आपको पेले भी बता रखा है है ना तो हम यह बोलेंगे कि L1, L2, L3 and L4 चारों की चारों increase होंगे clear है क्या दखना यह दो item की बीच की दूरी भी अगर अपनको यह वाले L1 बतानी length तो आप 2 item चुनो ऐसे और 2 item की बीच की दूरी बढ़ेगी तो आपकी length बढ़ गी इसी तरह से L2 भी इसी तरह से L3 भी बढ़ेगा और L4 भी बढ़ेगा अब आजाते हैं next question question number 3 पर तो दोस्तों यहां पर यह बोला गया है कि अगर हमने temperature बढ़ाया तो बताईए length का क्या होगा तो length अपन क्या बोलेंगे sir L1, L2, L3 तो बढ़ेगा इतना तो तय है मगर angle का क्या होगा बताई से ठीटा जो होगा वो आपका constant होगा ठीक है तो जितने भी angle होगे अपने पास यहां पर जो तीनों angle है temperature बढ़ाने पर इस sheet का size इस तरह से बढ़ेगा कि यहां पर जो angle होगे ना आपकी तीनों की तीनों यह तीनों हमेशा constant रहेंगे यह बात आप ध्यान रखना angle नहीं ब हो जाएगा आप बास समझ रहे हैं ना इसा नहीं होगा कि triangle ले तो वह square बन गया ठीक है तो shape नहीं बदलेगा समझ रहें तो इसलिए आपको यह angle है ठीटा यह change कभी भी नहीं होते है thermal expansion में ठीक है तो एक बात आपको यह वाली note down करके रखना होगी clear अब next question करते हैं next question में यह बोला गया है कि यह एक ring है और इस ring की जो radius है वो है R और यह ring जो है यह इतनी है पूरी ठीक है यह इसकी बीच में गेप खाली है कितना है L length का तो आप से यह कहा गया कि बताईए अगर हम temperature increase करें तो radius का क्या होगा और इस length का क्या होगा तो जाहिर सी बात है बही radius तो ब होगे कि sir length घटेगा तो यह answer पूरी तरह से गलत है ठीक है दोस्तों ध्यान से समझना अब जो हम बता रहे हैं यहां पर क्या होगा आप इसा समझ लीजिए कि अगर मैंने दो एटम की बीच की दूरी यह जो यह अपने दो एटम ले लिए और उसको L length बोल दिया तो जाहिर गेप होगी वो भी बढ़ेगी अब एक तरीका तो मैंने आपको यही बता दिया सीदे सीदे कि आप दो एटम चुने और आप उनकी बीच की जो दूरी होगी temperature के साथ देख लें कि यह temperature बढ़ाने पर वो दोनों की बीच की दूरी बढ़ेगी तो answer increase होगा और दूसरा तरी दिखा यह है कि आप इस पूरी रिंग को बढ़ा दें जब रिंग बढ़ी हो जेगी तो कुसी इस तरह से दिखेगी क्या temperature बढ़ाने पर यह रिंग बढ़ गी यह तो अपने को पता था तो यह अपने increase कर दिया और अभी अभी हमने कहा था कि ठीटा कभी भी नहीं बदलत अधिए मगर इंगल कभी भी नहीं बदलेगा तो इंगल नहीं बदलना चीए तो इंगल अगर नहीं बदला है तो उस हिसाप से अगर अपने देखें तो यहाँ पर यह जो दो पॉइंट है वो अब यहाँ पर आ जाएंगे न और तुम यह देख सकते हो कि अगर मेरा होगा बात क्लियर होगी ऐपने को चलिए दोस्तों तो अब हम एक और कुछ कर लेते हैं इनके ओपर कुछ और कशन कर लेते हैं जिसे कि आपको रचाओर प्रेक्टिस हो जाए ठीकैं चलिए दोस्तों तो यह question आपके सामने है बहुत ही important है ध्यान रखिएगा बहुत प्यारा question ही यह इसको अच्छे से no-down करना और अच्छे से इसमें दिमाग भी लगाना ठीक है तो दोस्तों question यह दिया गया है कि हमारे पस दो identical spheres हैं दो कैसे spheres अपने बास identical एक का नाम है A एक का नाम है B तो question यह आप से कहा गया कि अगर हम दोनो spheres का temperature same rise करें तो बताइए A और B में कौन ज़्यादा expand करेगा और question number 2 यह है कि अगर हम इनको same heat प्रोवाइड करें ध्यान रखिएगा दोस्तों क्या बोला गया है same heat प्रोवाइड करें तो A और B में से कौन ज़्यादा expand करेगा ध्यान रखिएगा identical sphere से identical का मतलब यह हुआ कि वो हर चीज में same है उनका volume भी same है, shape भी same है radius भी same है, उनका coefficient of volume expansion भी same है पहला question क्या है कि अगर हमने temperature same rise करा तो कौन ज़्यादा expand करेगा दूसरा question दिया है कि अगर दोनों को same hit प्रोवाइड करी गई तो A और B में से कौन ज़्यादा expand करेगा तो I hope कि आप सब लोगों ने इस question को attempt कर लिया है और तभी इस solution को देख रहे हो दोस्तों अगर अभी तक नहीं करा है तो screen pause करो question को attempt करो बहुत ही अच्छा question है और फिर अब इसका solution देखना चलिए तो अब इसका हम solution बता देते हैं आपको तो दोस्तों यहाँ पर पहला question अपर ले लेते हैं if T1 is equal to T2 अगर दोनों का temperature same rise करा जाए तो क्या होगा तो दोस्तों अगर temperature same rise करा गया है और दोनों ही identical bodies है दोनों का volume बराबर है तो हमें तो सिर्फ क्या होगा answer कि अगर sir volume दोनों का बराबर है अगर volume दोनों का बराबर है और आपने temperature rise करा तो हम यह सीरी सीधे बोलेंगे कि सर उनका expansion भी same हो जाएगा, तो मतलब A is equal to B, यह बात सही है क्या है न, क्योंकि delta V is equal to क्या होता है, V node alpha delta alpha तो नहीं, gamma आएगा यहाँ पर, ठीक है तो V node gamma delta T, तो अगर gamma भी same है V node भी same है, और temperature पर जबी same rise करा गया, तो सीरी बात है उनका volume expansion भी same ही होगा, तो answer आएगा A is equal to B, अब देखते हैं next question, यह important है, दिखान से समझना, तो next question में आपको बोला गया, कि अगर दोनों को हम same heat दें, अगर दोनों को हम same heat दें, तो क्या होगा, तो दोस्तों अगर आप A वाले को देखोगे, तो अगर मानलो A का volume बढ़ा, तो कुछ इस तरह से बढ़ेगा, है ना, और B का volume जो बढ़ेगा, वो कुछ इस तरह से बढ़ जाएगा, clear है क्या अब थोड़ा सा ध्यान से देखिए A वाला जो volume है, जब वो बढ़ा तो उसका center जो है, वो उपर shift हो गया, और center उपर shift हो आए, ध्यान से समझना दोस्तों यहाँ पर temperature rise नहीं करा जा रहा से, यहाँ पर क्या करा जा रहा है कि दोनों को same heat प्रोवाइड करी गई है, तो अब heat तो एक energy है, तो जब आपने इसको heat दी, तो इस heat का कुछ portion, इसका volume expansion करने में जाएगा, और कुछ portion इसके center of mass को उपर लेके आएगा, क्योंकि यहाँ पर आपका जो center है, वो थोड़ा सा उपर shift हुआ है, center of mass जो है, आपका उपर shift हुआ है, मतलब आपने gravity के against work done करा है, तो मतलब को उपर लेके आएगा, ठीके, तो यहाँ पर का जो energy था, वो कुछ center of mass को उपर ले जाने में खर्चा भी हुआ है, मगर दोस्तों यहाँ B वाले की बात करें न, अगर अपन तो यहाँ पर तो आप देखोगे कि gravity तो support कर रही है, उसको support कर रही है, तो उसका size जो है, वो natural जो बढ़ना चीए था, वो तो आराम से ही बढ़ेगा, हो सकता है जादा बढ़े ठीके, क्योंकि जो आपने इसको heat दी है, उससे यह पूरा की पूरा expand ही हुआ है, इसमें इसने कोई भी energy को अलग पार्ट में use नहीं करा, जबकि इस वाले पहले वाले में क्या हुआ था, पहले वाले में आपने energy का कुछ हिस्सा उसके center mass को उपर ले जाने में लगा दिया, ठीके, work done कर दिया जबकि second वाले में क्या हुआ, ऐसा नहीं हुआ है, ठीके, आपको कोई external work done नहीं करना पड़ा, तो आप answer यह बोलेंगे कि अगर आपको कोई external work done नहीं करना पड़ा, तो B का temperature B का जो volume है वो ज़्यादा rise करेगा, और A वाले का जो volume होगा, वो कम rise करेगा, तो answer will be B is greater than A, clear है क्या, अगर आपको answer सही है, तो बहुत अच्छी बात है आपको, अब thermal expansion समझ में आने लगा है, चलिए दोस्तों तो अब next question अपने शुरू करते हैं इसके बाद question को रहने देते हैं अभी एक काम करते हैं, थोड़ा सा आगे का concept पढ़ लेते हैं क्योंकि theory तो हमारी already complete हो चुकी है पहले है ना, lecture number 1 में पूरी theory अपनी complete हो गई है, और अब lecture number 2 में हम उसके उपर कुछ special cases देखेंगे, clear चलिए चलिए दोस्तों, तो आब heading डालिए आप लोग, effect of temperature on measurement, मतलब कि measurement लेते समय, temperature के कारण क्या effect आ सकते हैं, तो दोस्तों एक मैं आपको समने बिल्कुल छोटे से example से आपको समझा देता हूँ, जिससे कि आपको जल्दी समझ में आ जाए, मान लिजिए कि हमारे पास एक wooden एक wooden road है, अब wooden road लिया है, इसका मतलब यह है कि temperature increase करने से इस wooden road का size नहीं बढ़ेगा ठीक है, लकड़ी की है यह है, तो इसका size wise नहीं बढ़ने वाला, temperature बढ़ाने पर मगर इसका जो हम measurement ले रहे हैं इसका जो हम measurement ले रहे हैं वो एक metallic scale से लिया जा रहा है clear है बात आपको, अब जाहिर चीबात है कि यह metallic scale है, तो temperature increase करने पर metal का size बढ़ सकता है ठीक है, तो अब ध्यान रखना यह metallic scale है, वो temperature increase करने पर इसका size बढ़ेगा तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको यहाँ पर दो चीज़े clear कर दूँ एक होता है true value और एक होता है measure value true value, actual value को ही कहा जाता है actual value को कहा जाता है true value और measure value किसको कहा जाता है measure value उसको कहेंगे हम जो कि हमको measurement के दौआ value प्राप्त होगी, वो हमारे लिए measure value के हलाएगी clear है क्या अब जैसे मान लीजिए कि इस road की जो actual length है वो है 4 cm कितनी है 4 cm और हमने इस metallic scale को दौआ measure करा और यह 4 cm की road है clear है क्या अब दोस्तों मान लो कि हमने temperature increase कर दिया अब हमने पहले ही कहा था कि अगर temperature increase करा तो इस metallic scale की जो length है वो बढ़ जाएगी तो पहले तो आप मुझे answer दो कि अगर मैंने temperature बढ़ा दिया तो इस road की length जब हम measure करेंगे तो हमें ज़्यादा measure होगी या कम measure होगी मतलब की आपको 4 से ज़्यादा answer मिलेगा या 4 से कम पहले तो यह सोच के बताओ हाँ तो answer क्या होगा 4 से कम क्यों ऐसा sir क्योंकि sir आपकी जो length है ना यह 4 cm metal की इस metallic scale की actually temperature बढ़ाने से sir वो length बढ़ जाएगी ना बासमन में आ रहा है और अगर 4 cm आपको पहले यहाँ आ रहा था तो अब यहाँ पर आने लगा it means अब आपके पास road की जो length वो कम हो जाएगी अरे हाँ या ना clear हुआ तो हम यह भी बोल सकते हैं दोस्तों कि जो यह divisions है ना आपके पास जो यह divisions है वो भी individually बढ़ेंगे सभी बात है यह divisions भी बढ़ेंगे तो जब हर एक division बढ़ेगा तो जो पहला one इधर आ रहा था तो automatically पहला one अब थोड़ा सा shift होते भी आएगा थोड़ा shift हो जाएगा यहाँ पर आने लगेगा इसी तरह से जो second number होगा वो भी shift होगा इसी तरह से third number भी shift होगा और इसी तरह से आपका four number भी shift होगा और अब अगर आप इसकी length measure करने गए तो automatically आपके पास यहाँ पर यह कितना value दिखाएगा for example 3.2 value दिखा रहा है ठीक है अच्छा दोस्तों पहली बाद यह 3.2 हमारी कौन सी value माने जाएगी तो यह होगी measure value अच्छा और यह जो four centimeter वो क्या माने जाएगी हमारी true value clear है क्या तो दोस्तों question आपको तो यह पूछा जाएगा कि जैसे मान लीजिए 20 degree Celsius में हमारी scale बिल्कुल correct measurement बताया करती थी 20 degree Celsius में हमारी scale एकदम correct measurement बताया करती थी मगर गर्मी का मौसम आया हूँ और वहाँ पर 50 degree Celsius तक temperature चला गया अब हमने हमारी scale से किसी भी चीज का measurement लेना चाहा तो जाहिर सी बात है हमें वो measurement actual length से कम मिलेंगे ठीके तो अब अगर मान लो मुझे उस गर्मी के मौसम में true value चाहिए मतब उसकी actual value चाहिए तो केसे निकाले तो दोस्तों उसको निकालने का तरीका देखिए क्या होगा चलिए मान लीजे कि यह जो यह जो length वो delta L है ठीके दोस्तों मान लो कि यह जो length यह delta L है तो हम यह बोल सकते हैं न दोस्तों कि जो true value होगी वो हमारे measure value प्लस delta L के बराबर होगी न जैसे भी यहाँ पर जो measure value आई है वो इतनी थी 3.2 थी अगर मैं उसमें delta L और 8 कर दूँ तो मुझे इसकी true value मिल जाएगी है न मेरा answer मतलब 4 cm आ जाएगा और अगर मैं इसको थोड़ा सा लिख दूँ है न थोड़ा सा और अच्छे से लिख दूँ तो यह अपने पास बनेगा formula true value is equal to measure value into true value is equal to measure value into 1 plus alpha delta T क्या बास समय में आ रही आपको alpha किसका लिए बच्चे रोड तो हमारी बढ़ने रही है ना हमारा जो scale है उसका यह हमारे पास alpha S है clear है alpha S है अपने पास alpha of scale क्या बात समय में आ गई आपको तो हम यहापर true value कैसे निकाला करेंगे जो भी हमारी measure value होगी हम उसमें delta A लेड करेंगे इट मेंस यह वाला formula लगा देंगे है ना true value is equal to measure value into 1 plus alpha delta T जल्दी से दोस्तों इसे note down कर लो अब थोड़ा सा ना इसके अंदर हम और समझते हैं अभी तो क्या हुआ दोस्तों कि गर्मी के मुस्समें हमने जब measure करा तो हमारी जो scale थी ना वो actual length से कम length बताया कर रही थी अब मान लो जिसे अभी तो फिलहाल पर क्या हुआ है ना कि हमने wooden road लिया था मगर दोस्तों अगर मान लो हमने यहाँ पर road जो है वो भी metallic लिया होता तो यहाँ पर क्या होता सोच के बताओ कि गर्मी के मुस्सम आने पर यह road भी बढ़ जाती है ना और आपकी scale भी बढ़ जाती अब road में भी change है और आपकी scale में भी change है अब आपसे बोल रहा है गर्मी के मुस्सम में कि बताइए इस road का actual length क्या होगा तो दोस्तों यहाँ पर थोड़ी सी तकलिफ समझ रहे हो आप क्या हुई अगर मान लो हमारी scale सही होती मान लो कि हमारी scale wooden की बनी होती तो अब आपका क्या है वो जो road है वो बढ़ गया तो मतलब एक तो उस road में road के reading में fault आया सही बात है और जिस scale से आप reading ले रहे हो वो खुद एक faulty है मतलब एक गलत scale माने जा रही है और उसके बाउजित भी आपको answer बिल्कुल सही बताना है actual value का बताना है तो अब केसे करें तो ध्यान से समझ जिएगा answer आप सुनिए answer है आपके पास ध्यान से लिखना तो आपको answer होगा true value is equal to measure value into one plus alpha delta t तो तुम बोलोगे इस वाले formula तो same ही है नहीं नहीं यह जो alpha है आपके पास इसकी value आप लिखना alpha is equal to alpha scale minus alpha road clear है क्या दोस्तों अगर आप इस वाले formula को use कर लोगे न तो आपके सारे के सारे answer सही चले जाएंगे clear है क्या अगर आपको इसका derivation चाहिए तो आप बिल्कुल अलग से मुझसे पूछ सकते हैं ठीके मैं आपको explain कर दूँगा मगर आप इस formula को बिल्कुल अराम से use करिए कोई दिक्कत नहीं आएगी ठीके बहुत important formula इसको आप no down कर लो अच्छे से ठीके अगर गर्मी के दिनों में क्या है सुनो मेरे बात ध्यान से अगर गर्मियों के दिनों में आप लोगों से बोला जाए कि road की भी length change हो रही है और scale की भी length change हो रही है तो आप तो सीधे सीधे बस यह वाला formula लगा दीजिएगा मतलब जो हमने पहले बोला वही formula है और उसमें जो alpha की value है उसको हम लिख देंगे scale minus alpha road बस आपके answer actual मिल जाएंगे clear है क्या पक्का चलिए दोस्तों तो अब हम आगे बढ़ते हैं जल्दे से इसको note down कर लो चलिए दोस्तों तो आब heading डालिए effect of temperature on time period of pendulum मतलब यह कि temperature के कारण pendulum के time period में क्या फरक पड़ेगा तो जिससे मान लिए दोस्तों हमारे पास यह pendulum है जिसका length L है है ना जो यह string है यह metallic string है उसका length L है तो हम सब को पता है कि जो time period होता है pendulum का वो होता है 2 pi and out में L by G clear अब दोस्तों यहां पर सम देखके सीधे सीधे बोल सकते है कि जो हमारा time period होगा pendulum का वो इसकी length पर depend कर रहा है clear है क्या और यह सीधी सी बात है कि अगर हमने temperature को rise करा temperature को बढ़ाया तो जाहिर सी बात है length बढ़ जाएगी और अगर length बढ़ गई तो हमारा time period होगा pendulum का वो भी बढ़ेगा और time period का बढ़ने का मतलब क्या होता है समझ रहे हो बच्चे कि जो हमारे ये जो pendulum है पहले मानलो ये 4 second में आया करता था यहां से गया और वापस से जब लोट कर आया तो वो 4 second में आ रहा था मगर अब क्या हुआ उसका time period बढ़ गया है इसका मतलब ये हुआ कि अब जब वो जाएगा और वापस आएगा तो उसको अब 5 second लगेंगे समझ में आ रहे है तो पहले 4 second लग रहे थे अब उसको 5 second लग रहे है मतलब कि उसको अब समय ज़्यादा लगने लगा है तो मतलब कि घड़ी हमारी जो है वो यहाँ पर slow हो गई है क्या आपको बात समझ में रहे है सबको ठीके आप यह पहचान सकते हो ना कि घड़ी slow हुई या fast ये तो बहत आसान है है ना चलिए अब हम इसमें आगे बढ़ते हैं तो देखिए दोस्तों आपको पस time period of pendulum का formula आपको पता है अब मान लीजिए कि जो ये जो formula है ये किसी temperature ठीटा node पर लिया जा रहे है बच्चों मैं ठीटा node temperature बोल रहा हूँ ठीटा node temperature मैं temperature को T node नहीं बोल सकता दोस्तों क्योंकि आप फिटी और T में confused हो जाएंगे है ना तो इसलिए मैंने आपको ये पास यहाँ पर temperature को ठीटा node ले लिया तो ये अपने पास हो गया temperature ठीक है ये अपने पास initial temperature है जिसमें घड़ी का जो time period है अब मान लिजिए कि मैंने अपने घड़ी मैंने इसका temperature बढ़ा दिया ठीक है ठीटा डेश कर दिया तो हमारे पास जो time period होगा वो बदल जाएगा T डेश बन जाएगा और क्या हो जाएगा 2 पाई अंडर रूट में L डेश बाई जी सीधी बाते length बदल जाएगी और हमें ये सबको पता भी है कि जो length हो जाएगी न वो कितनी हो जाएगी तो हाप बुलेंगे sir L डेश is equal to L node into 1 plus alpha delta theta इतनी बात अपने को सबको clear है क्या है ना ये अपने पास length हो जाएगी तो चलिए अब उसकी value पूट कर जेते हैं हापर तो 2 pi under root में L डेश बाई जी तो L डेश की value कितनी है L node into 1 plus alpha delta theta अपाउन में जी अब ध्यान से देखिए 2 pi under root में L node बाई जी ये तो अपना T है ना तो अपने इसको लिख सकते हैं T dash is equal to T into 1 plus alpha delta theta कि whole power 1 by 2 आप ये तो बोली सकते हो सभी बात है क्या अब दोस्तों यहाँ पर मैं लगाने जा रहा हूँ binomial expression binomial expression क्या होता है ध्यान से सुनो binomial में ये बोला जाता है कि 1 plus x की power अगर n है तो उसको हम लिख सकते हैं 1 plus nx ठीके और ये हम तभी कर सकते हैं जब ये हम तभी कर सकते हैं जब हमारे पास x जो है वो बहुत ही छोटा हो 1 से ये बात क्लियर हुई क्या ये binomial expression है binomial expression ठीके तो 1 plus x की power n को हम 1 plus nx लिख सकते हैं मतलब उसकी power से आगे multiply कर सकते हैं तो अब ध्यान से समझना ये तभी लगा सकते हैं जब x 1 से बहुत ज़्यादा छोटा हो तो ये लिखा है 1 और इसको मायन लेता हूं में x अब दोस्तों ये जो x होना चाहिए वो 1 से पहली बात तो छोटा होना चाहिए ठीके तो दोस्तों जो अलफा होता है न हमारा वो जनरली 10 to the power minus 5 के करीब होता है है न किसी भी मेटल का अगर आप देखे तो अलफा आपके पास 10 to the power minus 5 के करीब होता है तो अगर आपने अप 10 to the power minus 5 ये है और डेल्टा ठीटा मतलब temperature rise कितना करोगे भई जैसे ठंड चल रही है तो अपने पास 10 degree temperature था अब गरी में आ गई है ठीके तो आप 50 degree तक जा सकते हो एक स्टीम पर तो 50 degree चलो आप 100 degree increase कर दो temperature ठीके तो 100 degree increase करने के बावजूद भी जो आपका अलफा से multiplication होगा तो 10 to the power minus 5 into 100 degree Celsius मिलकर भी अभी यह 10 to the power minus 3 तब पहुँचेंगे और 10 to the power minus 3 का मतलब क्या हुआ मतलब यह कि 0.001 मतलब यह कि आपके पास 1 के comparison में अभी भी जो यह value है यह बहुत छोटी हुई ना तो इसलिए हम यहापर binomial expression use कर सकते हैं ठीक है दोस्तों पहले बात तो यह समझ में आया कि आपको binomial expression use केसे करना है है ना हम यहापर use कर सकते हैं तो अब मैं इसको लिखने जा रहा हूँ binomial expression के एसाब से t days is equal to t into 1 plus 1 by 2 alpha delta theta क्या यह बात आपको समझ में आ रही है मतलब आपके पास जो power थी न वो आगे multiply हो गई और अगर मैं इसको थोड़ा सा अच्छे से लिखूँ तो यह कुछ इस तरह से बनेगा दोस्तों कि delta t is equal to t into half alpha delta theta तो पेटा यह आपके पास आगया formula clear है क्या अब मैं इसको next page में proceed कर रहा हूँ बच्चे ध्यान से सुनते चलना ठीक है यह आप जल्दी से note down कर लो अब अपन यहाँ पर आते है तो चलिए दोस्तों हमारे पास क्या formula आया भी कि delta t is equal to t into half alpha delta theta तो पहले तो इसका मतलब समझे गए दोस्तों बहुत अच्छे से इसका मतलब समझना है हमें देखिए मान लिजे कि temperature theta node पर जो हमारा pendulum है उसका जो time period है वो कितना है t है कितना है t ठीक है अब जब हमने उसका temperature बढ़ा दिया मतलब theta कर दिया बढ़ा कर तो जो हमारी घड़ी का जो length है वो बढ़ गया है अब घड़ी का जो length बढ़ गया है तो जो अब time period है वो अब time period भी बदल गया है ताइम period कितना हो गया हमारे पास t plus delta t यह बास समझ में आई कि नहीं अब उसका time period t plus delta t बन गया मतलब यह दोस्तों कि t समय पर उसके अंदर change आ गया एक error आ गया delta t का clear है क्या दोस्तों इतना भी आपको clear हो रहा है क्या तो यह अपने पास t समय में आने वाला error है पहले मान लो वो 4 second का pendulum था अब उसको इसा मान लो की 4.1 second लगने लगा मतलब 0.1 second का error आने लगा बास समझ में आ गया है क्या तो यह आपके पास क्या जाएगा change in time period है ना यह change है t समय में आने वाला error है t समय में आने वाला change है ठीक है यह क्या है change in time period of pendulum due to temperature इसको आप लिख देना क्या लिखोगे change in time period of pendulum due to temperature इतने का change आया है आपके पास अब दोस्तों ये तो आपने पास एक formula हो गया है ना ये तो important है ही मगर अब जो मैं बताऊंगो वो और भी ज्यादा important है और उसको बोलते हैं हम fractional change ठीके तो delta t और इसको अगर नीचे ले जाए तो delta t by t बन जाएगा तो इसको बोलेंगे हम delta t by t is half alpha delta theta और ये है आपके पास से ज़्यादा important formula clear है क्या बहुत ही ज़्यादा important formula इसका मतलब यह है यह जो इधर लिखा है इसको हम बोलेंगे fractional change इसको हम बोलेंगे लिखेगा fractional change in time period ठीक है fractional change in time period और यह ध्याद रखेगा कि fractional change in time period जो है fractional change in time period वो time पर depend नहीं करता fractional change जो है वो time period of pendulum पर depend नहीं करता does not depend on ध्यान रखना यह जो formula होता है यह जो बता रहे हैं आपको does not depend does not depend on time period of pendulum time period of pendulum यह भी आपको अभी इसका महत्वा नहीं समझ में आएगा यह थोड़ी देर बात समझ में आएगा जब मैं आपको question कराऊंगा है ना अभी तो जैसा पढ़ाया है है ना वेसा की वेसा लिख लो क्या बताएं आपको कि यह टी समय में आने वाला जो error है वो यह रहा formula आपके पास ठीक है underline कर दिया भी और यह जो है यह जो है इसको बोलते हैं हमारे पास pendulum क्यों ना हो मतला हमारे पास जो pendulum है ना जैसे मान लीज़े हमारे पास pendulum इतनी length का हो इतनी length का हो कितनी भी length का हो है ना और इन सब के time अलग ही क्यों ना हो T1 T2 T3 T4 हमें सो मतलब भी नहीं है इन सब का अगर alpha same है ना अगर alpha same है ना ध्यान रखना medical वाले बच्चे को सीधे पूछ लेते हैं इसे ना तो इन सब का fractional change in time period तो same ही रहेगा ये ध्यान रखिएगा ठीके सबी बच्चे को ध्यान सा सुनना है जेई वाले बच्चे को मिनोट करना है कि pendulum केसा भी बना हो उसका time period कितना भी हो उसका fractional change in time period हमेशा same ही रहता है अगर उसका alpha same है तो clear है क्या ये बात clear हुई इसको मिनोट डाम कर लेना ठीके अब दोस्तों में अगर आपको इतना समझा चुका हूँ और अगर आप इतना समझ चुके हो तो अब हम आगे बढ़ते हैं और अब इस formula का असली महत्व समझते हैं कि किस तरह से इसका use करा जाता है Frictional change in time period का देखिए जैसे कि दोस्तों आपके question आएगा तो आपसे question क्या कुछ है का मैं आपको समझा देता हूँ पहले तो question आप से यह बोलेगा कि मान लीजिए आपकी जो घड़ी है या आपका जो pendulum है आपको जो pendulum है वो दो सेकेंड का time period रखता है अपने पास ठीक है दो सेकेंड का उसका time period है यह ना उसका time period कितना है दो सेकेंड का अब मान लोग कि आपने temperature बढ़ा दिया तो उसके अंदर 0.01 क 0.01 second का error आने लगा अब error यह positive बे हो सकता है नेगative बे हो सकता है ना पर अभी हमने बोला कि यह 0.01 second का error आने लगा clear कितने में एक पूरे चक्कर काटने में एक पूरे चक्कर काटने में उसको 0.01 सेकंड का एरर मिलने लगा तो मतलब यह बोलूंगा न हमें कि 2 सेकंड में उसको 0.01 का एरर आ गया 0.01 second का error आ गया अच्छा अगर आपसे दोस्तों वो पूछे कि बताईए अगर 2 second में इतना error है तो एक घंटे में कितने का error होगा तो आप कैसे करोगे दोस्तों आप लोगे सर बड़ा असान है 2 second में इतने का error है ठीके 2 second में इतने का error है तो 7 second में मतलब कि एक मिनिट में यह ना एक मिनिट में कितने का इरार आ जाएगा तो आप इसमें 30 का मल्टिप्लाई कर दोगे सभी बाते तो 0.3 सेकंड का इरार आ जाएगा और अगर एक मिनिट में इतने का इरार आ जाएगा और अगर एक मिनिट में इतने का इरार आ जाएगा तो य कितना हो जाएगा दोस्तों यह हो जाएगा आपके पास 1.8 सेकंड का एरर आ जाएगा अब आस समझ रहे हो क्या मतलब देखो भी या दो सेकंड में सिर्फ 0.01 का एरर था मगर अब हम जब एक घंटे का एरर देखने लगे एक घंटे में चेक करामने तो एक घंटे में हमारी जो घड़ी है वो डिजिटल वाच से 1.8 सेकंड पीछे हो गई है और अगर मैं इसी तरह से पूरे 24 घंटे का चेक कर लूँ मतलब एक दिन तक इसका हेरर चलने दू इसी तरह से घड़ी को तो एक दिन में मेरी घड़ी कितनी पीछे हो जाएगी यह वाली तो आप क्या करो में आता भी है अगर आप इसको मल्टिप्लाई भी करोगे तो यह लगभग लगभग 43.2 सेकंड के करीब चले जाएगा मतलब एक दिन में हमारी घड़ी इतने सेकंड पीछे हो गई है क्या आपको पूरी बात समझ में आई देखो कॉश्चन इस तरह से आपको पूछता है यह जो मैंने आपको बताया है यह बस आपको स्टार्टिंग करी है मैंने समझाने की और आपको समझ में भी आ गया है कि अगर हमारी घड़ी का जो एक टाइम प्रेड होता है अगर मान लो उसके अंदर कुछ एरर आ गया ठीके टेमप्रेटर बढ़ाने से फर एक्जांपल घड़ी पीछे हो गई तो आप इस तरह से क्लिकेशन करके बता सकते हो क्लियर है क्या है ना चलिए अब मैं थोड़ा सा इसके और आगे बढ़ता हूं तो चलिए दोस्तों अब मैं इसे किसी थोड़ा सा जनरलाइस फॉर्म में लिख देता हूं समझ ये ध्यान से है ना कॉ टाइम पिरेड है वो मान लिजे टी डेस हो गया अच्छा दोस्तों अब यहां पर क्या हुआ है कि टेंपर बढ़ाने पर आपका जो टाइम पिरेड है वो बदल गया मतलब कि यहां पर एरर आ गया आपके पास कितने का एरर आया डेल्टा टी का इतनी बात तो समझ में आ कि पहले टी था और अब टी डेस हो गया मतलब इरर आ गया है ठीक है तो आपसे वो पता है क्या पुछेगा कि बताइए कि 24 घंटे में आपकी घड़ी डिजिटल घड़ी से कितना पीछे हो जाती है बच्चों वो यहां पर आपको 24 घंटे भी दे सकता है कि 24 घंटे में कित तो यह रेंज वो डिसाइड करके देगा आपको तो इतने दिन में हमारी घड़ी डिजिटल घड़ी से कितना पीछे हो गई क्लियर है क्या तो मैं ऐसा बोल देता हूं कुश्चन में कि मान लिजे टी टाइम में टी समय में आपकी घड़ी कितना पीछे हो गई तो आपको बताना है कि टी समय में आपकी घड़ी कितना पीछे हो गई तो आपको जल्टा टीक फाइंड करना है अपको यह बास समझ में आ यह वाली थी ठीक है टी सेकंड वाली तो हम बोलेंगे कि सर कि अब हमारा जो टी सेकंड है अब हम बात करें तो टी सेकंड में हमारी घड़ी में अब ना डिल्टा टी का एरर आने लगा सर वही जैसे हमारी घड़ी पेले दो सेकंड में दो सेकंड बता रही थी दो सेकंड में 2.01 second को बता रही है तो मतब 0.01 का एरार आया ना 2 second में तो इस तरह से बोलेंगे हम कि sir t second में हमारे पास delta t का एरार आ गया तो मैं यह सब बोल सकता हो ना कि 1 second में delta t by t का एरार आया बोलो हाई आना यह बोल सकते हैं बहुत बढ़िया तो एक second में इतने का एरार आया तो मुझे पूछा गया कि बताईए t समय में कितने का एरार आया तो आप बोलोगे sir t second में हम बोलेंगे delta t by t into t second का error आया है मतलब यह error है मतलब यही तो अपने पास delta t है यह error है समझ गए यह error किसमें आने वाला है यह error t समय में आ रहा है clear तो answer जो अभी अपने निकाला है उसको ध्यान से समझना delta t is equal to half यह कितना रहा है delta t is equal to काम करते हैं delta t by t कर लेते हैं delta t by t is equal to capital delta t by t दोस्तों इसकी value आप क्या लिखियो पता है पिछली बार याद करो यह half alpha delta theta था था अब ध्यान से समझना मतलब यह दोस्तों कि delta t by t की जो value है ना वह आपके पास half alpha delta theta था अब तुमको वह चीज चमकेगी जो मैंने आपको बताया था दोस्तों question को फिर से समझो question क्या था कि theta पर आपका temperature थीटा पर आपका time period t था theta dash कर देने पर आपका जो time period है वह बदल गया और delta t का error आने लगा तो मतलब कि आपका time period t का है वह आपका time period t का है pendulum का ठीक है तो t में वह delta t का error ला रही है तो आपसे पूछा ये जा रहा है कि मानलो 24 गंटे में कितना error आया 25 गंटे में कितना error आया आपको बोला. दस महीने में कितना error आया. तो आपको बस वो दे दिया कि t समय में कितने का error आया है. तो अब आपने अंसर क्या बोला? कि इतने का error आया है, इतने समय में. ठीके? जो कि यह वाला formula है. और दोस्तों कहीं न कहीं आप यह देख ओगे यह दोनों दोटोटको सीनलर है तो दोस्तों इसमीज़ समय में आने वाला चेंजD इस डेल्टा ट का मतलब क्या था कि घड़ी का टाइम पिरेड अगर टी का है घड़ी का टाइम पिरेड अगर टी का है तो उसमें जो चेंज आएगा टाइम पिरेड में आने वाला चेंज यह क्या है टाइम पिरेड में आने वाला चेंज और यह क्या था टी समय में आने वाल चेंज और यह वाला क्या है time period में आने वाला चेंज और दोनों की formula same है खास बाती है तो अब मैं आपको जो clear कर रहा हूं ध्यान से सुनना मेरी बात को कि कभी भी आपके पास मानलो इस तरह से बोला जाए कि theta पर उसका time period जो है वो t था और theta dash पर उसका time period मानलो तो टीडेस हो गया अच्छा इसा होने पर क्या हो जाएगा बेटा एरर आ जाएगी सरी बात है डिल्टा ठीकी एरर आ गई तो कॉश्चिन क्या बोला ठीटा पर उसका अगर टाइम पिरेड टीडेस हो जाता है तो बताइए कि 24 घंटे में या बोले 48 घंटे में या बोले 10 द समय में आपकी घड़ी कितना पीछे हो जाएगी जाहिर सी बात है कि अगर एक मिट में पूछेगा तो हमारे पास जो घड़ी हमारी रहीगी वह डिजिटल घड़ी से थोड़ा कम पीछे रहेगी ठीके माइनर सी पीछे रहेगी मागर अगर मैं इसी चेंज को अब्जर्व करूँ एक महिने के लिए एक महिने है ना तो थुड़ा सा हमें इरर और बड़ा दिखेगा और अगर मैं एक साल का समय ले लूँ कि एक साल में हमारी घड़ी कितना पीछोगी तो हो सकता है जाहिर से बाते वह एक घंटा भी पीछोग सकती है ऐसे में तो आपको बास समझ म बढ़ गई और टाइम प्रेड चेंज हो गया और टाइम प्रेड में कितना पीछे होगी मतला आपको डेल्टा टी पूछना चाहता है वो आपकी घड़ी कितना पीछे होगी ऐसा पूछ रहे तो दोस्तों मेरा सिर्फ इतना सा कहना है आप लोगों से कि जो यह वाला फॉर यह आप जानते हो ना फॉर्मला इसी फॉर्मले में आप क्या करना देखो इस फॉर्मले में आपको बता दू उपर वाला डिल्टा टी क्या है उपर वाले डिल्टा टी का मतलब है कि इसके टाइम पिरेड जो टी है यह नीचे वाला टाइम पिरेड टी में आने वाला चें है ना उसका time period T नहीं उसका time period small t है सीधे सीधे क्या करना है समझ us मानलो उसने बोला कि 24 गंटे में कितना पिछ होगी तो तुम अपनी घड़ी का टाइम में ले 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 अगर आपको बोले कि हमारी घड़ी ना 10 दिन में कितनी पिछ साल बात समज में आ रहे किया तो यह अगर एक सालसे लोगे तो आप कु circulation न टाइम्प्रेंट कभी वर फ्लीय गलत नहीं करता है तो बताईए दो साल में, दस साल में, पचास साल में कितने हमारी घड़ी जो है, कितना डिजिटल घड़ी से पीछे हो जाएगी, तो अगर आप से इसा कहे, तो आप तो बस क्या मानना, नीचे वाले टाइम को वही टाइम रख देना, यह वाला जो टाइम है ना, वही ही पर तो अटोमेटिकली यह जो डेल्टा टी है, वो उसी समय में आने वाला चेंज मिल जाएगा आपको, क्या आपको बात समझ में आ गई, अरे हाँ या ना, पक्का, ठीके, चलिए, इसको जल्दी से नोट डाउन कर लो, तो मैं आपको इसके उपर एक आदी कॉश्चन करा दे लिखिए, अब पेंडूलम क्लोक कंसिस्ट अफ एन आइरन रोड, लिखिए, अब पेंडूलम क्लोक कंसिस्ट अफ एन आइरन रोड, कनेक्टेट टू ए स्मॉल हेवी बॉब, कनेक्टेट टू ए स्मॉल हेवी बॉब, तो आपको इस तरह से एक पेंडूलम दे दिया गया clear है आगे बोला है if it is designed to keep correct time at 20 degree Celsius if it is designed to keep correct time at 20 degree Celsius मतलब कि 20 degree Celsius में भाई साब ये correct time बताती है ठीक है मतलब ये आपने को time बता रहेगी तो बोला ये है कि how fast or slow will it go in 24 hour at 50 degree Celsius मतलब कि अगर हमने इसको 20 degree Celsius अब कहां पर रख दिया 50 degree Celsius पर रख दिया तो बताईए हमारे घड़ी fast होगी या slow वो भी कितना fast या कितना slow हो जाएगी और एक आपको given दिया है given date alpha for road जो ये string है ना इसके लिए alpha दे रखा है कितना 1.2 into 10 to the power minus 5 per degree Celsius ये दिया है आपको तो question समझ में आया बच्चों आपको क्या दिया है ये एक pendulum है 20 degree Celsius पर वो correct time बताता है तो 50 degree Celsius में अगर उसको रख दिया जाए तो बताईए अगले 24 घंटे में ये हमारे घड़ी कितना पीछे हो जाएगी 24 घंटे में हमारे घड़ी कितने का error show करने लगीगी तो सबसे पेली बात हमारे इस वाले case में क्या हुआ temperature को बढ़ाया गया है temperature को बढ़ाया मतलब length बढ़ेगी और temperature बढ़ा length बढ़ी तो मतलब की time period बढ़ेगा और time period बढ़ने का मतलब हो जाएगा कि हमारे घड़ी slow हो गई के इतनी बास समझ में आगई आपको है ना तो उसने बोलता how fast or slow तो बोलतेना answer slow हो जाएगी अब कितना slow होगी तो आप सुनिए तो देखिए मैं आपको क्या सिखाया था 24 गहंटे में बताना है न तो अपनी घड़ी का इस तरह से बना दो कि उसका time period ही 24 गहंटे हो जाए ठीक है तो 24 hours 24 hours तो देल्टा T by T is equal to half अलफा अलफा कितना है 1.2 इंटो 22 पावर माइनस 5 तो half अलफा डेल्टा ठीटा डेल्टा ठीटा कितना हो गया 30 तो यह बटा आपका अंसर हो गया खतम बात समझ में आई है आपको तो यह आपका अंसर हो गया आप इसको calculate कर लो 24 hour में बच्चे कितने second होते हैं पता है क्या 24 hour में तो यह होते हैं 86,400 अब यह यह याद हो तो ठीक है नी तो निकाल लेना 5 और 24 हो गया कितने हो गया 24 हो गया 24 इंटू 60 इंटू 60 इनका multiply करोगे तो आटोमेटिकली 86,400 सेकंड मिल जाएगा ठीक है चलिए तब वापिस जाते हैं अपने पास तो इसको solve कर लें तो कितने का चेंज आ गया तो हम बोलेंगे सब यह हो जाएगा 86,400 इंटू 1.2 इंटू 1.2 इंटू 10 to the power minus 5 इंटू 30 इसको बच्चे आप solve करोगे न तो आपके पास यह कहीं पर नजदीक 15.6 सेकंड आ जाएगा इतने का चेंज आएगा असान था न ठीक है चलिए दोस्तों तो अब हम इसके आगे बढ़ते हैं आई होप कि आपको यह पूरा समझ में आ गया होगा तो आप next heading डालिए सब लोग faulty thermometer मतलब यह है कि आपके पास जिसे जनरल ही क्या होता था अभी तक कि जो हमारे पास जो thermometer है वो freezing point zero degree का बताता था है ना यह freezing point बताया करता था और boiling point 100 degree का हुआ करता था यह दो बात सही है है ना मगर अब faulty thermometer है तो faulty thermometer में क्या हो रहा है आपके पास वह freezing point और boiling point कुछ और बता रहा है ठीक है for example कि यह उसका जो freezing point और boiling point वो उसने बदल दिया मान लोग मान लोग कल को 20 degree Celsius freezing point बोलने लगा और 140 या 150 degree Celsius उसने boiling point बोल दिया आप बात समझ रहे होना कुछ भी उसने faulty fault है वह ठीक है यह उसकी गलती से हो रहा है कि उसमें error है कि वह freezing point बता रहा है 20 जिगरी पर और boiling point बता रहा है कि इसके हिसाब से original thermometer की क्या reading होगी इसके हिसाब से इसकी correspondingly original thermometer की क्या reading होगी यह पूछता है तो दोस्तों इसको करने का बहुत easy तरीका है बिल्कुल simple आप क्या करिएगा जिसे आपको पहले भी पता होगा कि scale reading जिसे मान लोग आपको सबको पता है यह मान लोग इसका temperature T है तो T minus इसको एक काम करते हैं नाम देते हैं lower freezing point ठीके lower freezing temperature और इसको बोलते हैं upper freezing upper boiling temperature ठीके या इसको आप एसा बोलते हैं lowest fault lowest fault temperature ठीके lower fault temperature ठीके lowest fault temperature और यह हो जाएगा upper fault temperature ठीके lowest fault temperature और upper fault temperature तो उसके साबसाब क्या बोलोगे कि T minus minus LFT divided by UFT minus LFT तो भी यह हमेशा कॉंसेंट होना चाहिए और अगर आपको इसके correspondingly C ढूनना है तो आप बोल देना C by 100 के बरावर होगा यह बना आपको thermometer में बता रखाएं तो आसान था यह clear है कैसा कर लोगी क्या इसके आपसे अगर अंसर निकाले तो क्या हो जाएगा सर बढ़ा सान है C by 100 is equal to T minus अब T क्या है मानलो उसने बोल दिया यहां पर 80 degree पर पूछा है कि भईया हमारे इस thermometer के सबसे 80 है तो बताइए कि actually वो इस scale के हिसाब से कितना है तो आप बोलोगे 80 minus 20 upon me 150 minus 20 तो इसको solve कर लेना आप कितना आ रही है है ना तो कितना आ जाएगा 60 और नीचे हो जाएगा कितना यह हो जाएगा 130 ठीक है तो बैस अब 0 से 0 कट गया तो यहां पर से आ जाएगा आपके पस कितना 600 divided by 13 इसको solve कर लेगा आपका अंसर आ गया क्लियर है क्या आसान था है ना चली तो आप नेक्स हेडिंग डाली है दोस्तों effect of temperature सबको इस नेक्स हेडिंग डालेंगे अब effect of temperature on moment of inertia on moment of inertia ठीक है तो भाई सब ऐसा है कि जैसे मानलों कोई भी बोडी है और उस बोडी का मानलों कुछ भी अमने इसे घुमाना सुदू कर दिया ठीक है तो उस बोडी का जो moment of inertia है वो कुछ इस तरह से बनता है ना mr square वही एक आगे की term होती है कुछ भी two by five mr square हो सकता है mr square by two हो सकता है है ना two by three mr square कुछ भी हो सकता है मगर mr square का term जरूर आएगा दोस्तों है ना ये बात तो मानते हो तो moment of inertia जो होगा अगर बात करें initially तो moment of inertia हमारा mr square था जिसे तो temperature हमने increase कर दिया अब तो अब उसका moment of inertia बदलेगा क्यों क्योंकि उसका shape बदल जाएगा है ना थोड़ा सा size बढ़ जाएगा तो क्या होगा उससे ध्यान से समझता हमारे पास जो mass होगा वो तो बदलेगा नह r dash का square तो moment of inertia हो जाएगा i dash is equal to m into r dash का square है ना तो अब हमारे पास i dash को हम देखें तो हमारा i dash हो जाएगा m into r dash की value बेटा क्या हो जाएगी r dash की value sir r dash is equal to होगा r into 1 plus alpha delta t वह यह तो होगा radius है ना क्योंकि length इससी तरह से change होती है तो यहाँ पर आप value डाल दो उसकी कितना हो ज हो जाएगा r into 1 plus alpha delta t ठीके यह हो जाएगा और इसकी power क्या है 2 तो अभी मैं इसको लिख सकता हूं क्या ऐसा m square into 1 plus alpha delta t की whole power 2 इस तरह से लिख सकते हैं अपने हैं तो देखो दोस्तों अपना answer तो यह बन रहा है clear मगर वही बात है कि alpha delta t ठीके alpha delta t अब alpha delta t की value approximately बहुत कम होती है तो अगर मेरा alpha delta t जो है वो अगर 1 से बहुत ही कम है तो क्या मैं यहाँ पर binary expression फिर सी यूज़ कर सकता हूं और formula बना सकता हूं i dash is equal to mr square अच्छा mr square को तो मैं लिख दूं i node है ना तो यह हो जाएगा i initial वाला i ठीके तो i dash is equal to i into अब यह बन जाएगा 1 plus 2 alpha delta t 1 plus 2 alpha delta t clear है क ठीके binary expression से अपने यह answer लिख दिया क्या बात सबको समझ में आ रही है तो अगर मैं इसका delta i लिखना चाहूं तो क्या बोलंगा changing moment of inertia तो बोलना 2i alpha delta t ठीके तो यह आप से पूछा जाए तो आप इस तरह से answer देते ना असान था है ना जो भी आपका formula होता है ना दोस्तों उ उसमें आपने temperature बढ़ा दिया तो आप देख लो कि effect क्या आया है इसमें radius बदल गई थी हमने radius की value डाली formula वाप इससे बनाया तो आपने पास यह बना और उसमें binary expression लगा के यह create कर दिया clear है क्या आसान था ठीके चलिए तो हम next heading डाली आप सब लोग effect of effect of temperature on density on density density में क्या फरक पड़ता है अब ध्यान से समझना इधर से बच्चे इधर से बहुत सारी चीज़े important है effect of temperature on density तो दोस्तों density क्या होती है अपने पास तो यह हम बोल सकते हैं density is equal to mass upon volume ठीक है तो यह हो जाएगा अच्छा अगर मैंने temperature बढ़ा दिया तो हमारी density बंजेगी रोडेश clear तो रोडेश is equal to mass तो कभी change नहीं होगा तो mass तो इतना ही है तो रोडेश is equal to m upon में वी डेश volume जरूर चेंज हो जाएगा तो इस हिसाफ से मैं लिखता हूं m upon में वी डेश की value कितनी हो जाएगी सर वी डेश इस वी नोड वन प्लस गामा डेल्टा टी सर गामा डेल्टा टी volume expansion है ना इसलिए तो m by v node को तो मैं लिख दूँगा रो ठीके तो भाईया यह लिख दिया हमने रो नोड upon में वन प्लस गामा डेल्टा टी तो सर हमारे पास अंसर मादा रोडेश का कि रोडेश is equal to बन गया रो नोड अपान में वन प्लस गामा डेल्टा टी ठीके दोस्तों तो यह अपने पास density का variation होगा अब दोस्तों मान लो कि density जो है यह जो गामा डेल्टा टी जो है अगर वह गामा डेल्टा टी बहुत जादा छोटा है तो वापिस हम गामा डेल्टा टी के पावर माइनस वन लिखी जाएगी कि नहीं लिखी जाएगी इस नीचे वाली quantity को ऊपर लिखे आएंगे तो उसकी पावर माइनस में आ जाएगी सीधी बात है तो हमने इससा लिख दिया और अगर मान लो मेरा गामा डेल्टा टी बहुत ही छोटा है तो मैं इसमें बाइनुमेल्स लगाके इस माइनस पावर को नीचे लियाओंगा तो मतलब यह बन जाएगा रो नोड इंटू वन माइनस गामा डेल्टा टी मगर दोस्तों एक बात ध्यान रखना यह जो फॉर्मुला बताया है यह कब वेलिड है जब गामा डेल्टा टी वन से बहुत जाएगा ठीक है अधरवाइस आप यह वाला फॉर्मुला लगाना पक्का समझ में आ रहा है तो यहां से अपने को पता चल गया कि जो डेंसिटी है वो इस तरह से चेंज होती है है ना तो आप देख सकते हो कि टेंपरेचर बढ़ाने पर डेंसिटी जो है वो घट रही है तेंपरेचर बढ़ाओगे तो यह जो क्वांटरी है वो घटेगी यह मतलब क्वांटरी घटेगी तो मतलब देंसिटी घटेगी है ना इसलिए आपने देखा भी होगा कि जो गरम पानी है वो उपर की तरफ आ जाता है क्योंकि उसकी density कम होती है और ठंड़ा वाला पानी नीचे चले जाता है सभी बाते चले बढ़ें आगे अपन चलिए दोस्तों तो हम next heading डाली है आप सब लोग effect on buoyancy effect on buoyancy ठीके तो buoyancy force में क्या effect आएगा buoyancy force में क्या effect आएगा भाई सब आपको पता होना चाहिए कि buoyancy force क्या होता है सब को पता है पानी में लगता है किसी भी object को डालते है तो है ना पानी उपर की तरफ धक्का मारती है तो उसको हम buoyancy force बोलते है ठीके तो वो क्या होता है बच्चे जिसे कि मान लो अभी यहां पर हम create कर देते हैं जिसे की यह अपन ने पाने ले लिया और इस पर हमने एक object को इस तरह से डूबा दिया ठीक है तो इतना पानी में डूबा हुआ है बाकी हिस्सा उसका बहार है clear है इस तरह से आपको दिया है तो दोस्तों यहां पर आप यह देखेंगे कि बायंस फोर्ज जो होता है वो होता है रो वी जी क्या होता है रो वी जी अब मैं थोड़ा सा terms clear कर देता हूँ जिसको नहीं पता उसके लिए यहां जो row होता है वो होता है liquid का यह क्या होता है liquid की density ठीक है तो मैं इसको लिखने जा रहा हूँ density of liquid ठीक है यह होता है density of liquid clear यह जो volume है न वोल्यूम यह volume होता है उस object का जितना डूबा है ना submerged volume है यह इसका ठीक है जितना पानी के अंदर है वो volume है यह तो हम volume को लिखेंगे कि volume displaced by body यह कौन सा volume है यह वो volume है जितना उसने पानी displaced करा हुआ है मतलब volume displaced by object ठीक है या body volume displaced by body clear और जी अपना gravity है पहले तो आप इसको note down कलो अच्छे से कर लिया आप लोगों ने अब इसका formula अपन बना के देखते हैं देखिए क्या बनेगा यह तो बायन force का actual formula हुआ अब मान लो भी है मैंने temperature बढ़ा दिया अब हमने यहाँ पर temperature बढ़ा दिया तो दोस्तों यह बोलेंगे कि जो बायन force हो चुका है अब fb-डेश वो क्या हो जाएगा सर रोडेश v-डेश जी क्योंकि दोनों बतलेंगे अच्छा रोडेश क्या हो जाएगा पानी के बोलने में कितना फरक आएगा पानी के density में तो अभी हमने पढ़ा कि वह हो जाता है रो अपान मे वन प्लस गामा डेल्टा टी और यह जो गामा है वो है लिक्विड का यह ध्यान अखना यह लिक्विड का है ठीक है पानी के लिखा जा रहा है और वोल्यूम लिखना है अब तो वोल्यूम किसका लिखा जाएगा सरी हो जाएगा v-node मतलब जो इसका initial वोल्यूम था वो त तू बन प्लस गामा डेल्टा टी लिए यह उस बोडी के लिए है टो यह हो गया रोडेश की वैल्यू यह हो जाएगी वीडेश की वेल्यू ठीक है ये वीडेश की वेल्यू हो गई और इंटू जी क्लियर अब अगर अगर अपने इसको देखें तो यह हो जाएगा रो वी जी इसको अपने उठाकर क्या करो FB बोल दूं तो यह हो जाएगा FB इंटू थूद अच्छे सा लिख देते हैं यह हो जाएगा FB इंटू वन प्लस गामा बी डिल्टा टी अपाउन में वन प्लस गामा ल डिल्टा टी इस तरह से लगेगांगाए यह आपके पास पुमला बनेगा बायंस फॉर्स का मतलब की अब जो लिक्विट में आपका जो सबस्टेंस पड़ा हुआ है ना उस पर बायंस फोर्स इस तरह से लगेगा अब ध्यान से समझा दोस्तों आप से कुर्शन ही पूछा जाता है कि बताएए टेंपर्चर बढ़ाया हमने टेंपर्चर बढ़ाया तो यह जो ब्लोक है वो नी बाहर की तरफ फेका जाएगा है ना अगर बायंस फोर्स कम हो गया तो वह अंदर की तरफ डूबेगा और अगर वह सेम रहा तो वह वहीं की वहीं रहेगा तो दोस्तों यहां पर से आप देख सकते हो कि इस पूरी क्वानिटिटी में आप देखोगे कि वन प्लस गामा बी लुकविट से तो आप बोलोगे कि हमारा जो बायंस फोर्स से बढ़ जाएगा है ना पॉसिक्व आएगा अफ बैन विफ टूब का जाएगी और आप ये ब消 יो बोलोगे तब कि हमारा बढ़ गया मतलब की वह अब्त्रस्ट बढ़ गया मतलब कि क्या होगा कि वह अब्जेक्ट वह उपर की तरफ आ जाएगा आगर इसका उल्टा हो जाए तो हम बोलेंगे romansco घट गया हमारेlem अगर वह दोनों बराबर हैं अगर वह दोनों बराबर हैं तो यह दोनों क्वांटिटी कट जाएंगी और fb के बराबर रहेगा तो मतलब बोलेंगे हम यह सेम रहेगा क्लियर है क्या आसान था कि बांट पर स्सें क्या वीरिसंग आ सकते है क्ैलियर है क्या हम है ठीड define wrestling में मिंई है यह से भी टैंपराज वादलों बढाया समदों मेरी बात जियान से तो इला यह वाली वेल्यो आट्यमेटिकली को सिटिव रहेगी है ना और यहले पॉजिटिव रहेगी तो आपके पास वन प्लस गामा डिल्टा टी जो होगा वो पॉजिटिव आएगा मतलब आपका प्लस बढ़ेगा ठीक है और डिकरी जाने पर वो इस तरह से अपॉजिटिव भी हो जाएगा ठीक है चलिए तो अब हम इसके यह इसे थेरी फेज में जिसके आपको समझ में आ जाए तो दोस्तों एक कुष्चन आपको इसा बूला जाता है कि हमारे पास मान लोग यह कंटेनर हें और उसके अंदर हमने एसे पानी बहर रखा है ठीक है उसके अंदर हमने बिलकोल एकदम फूल पानी भर रखा है लब यह container हो गया और यह liquid हो गया हमारा clear है क्या तो अब मान लो यह जो container है उस container का आपको volume expansion होगा तो मैं उसके लिए gamma c देता हूं और जो liquid है उसके लिए gamma l देता हूं ठीक है तो question ध्यान से समझेगा question क्या आएगा एक container है उसके अंदर पानी भर रखा है या कुछ भी liquid भर रखा है अब जब मैंने उसका temperature बढ़ाया तो क्या हो सकता है बताओ पहले तो खुछ सोचो सर अगर container का volume expansion जादा हो गया तो यह उपर चल जाएगा और आपको यह जो पानी है वो थोड़ा सा नीचे नज़र आएगा मतलब कि एक gap नज़र आएगी ठीक है एक यह हो सकता है दूसरा यह हो सकता है कि अगर volume of liquid expansion जादा हो जाए एस compare to container तो आपको जो पानी है वो बाहर की तरफ ढुल जाएगा यह बात सही है और एक हो सकता है कि दोनों same volume expand करें तो मतलब उतना के उतना पानी है ना बना रहे तो इस तरह से बनाया जा सकता है question तो अब हाँ से समझना तो चलिए समझते हैं कि अगर temperature बढ़ाया तो क्या होगा तो initially मान लेते हैं कि जो container का volume है वो वी नोड है तो जाहिर से बात है कि पानी का volume भी वी नोड मानना पड़ेगा क्योंकि हमने लब लब भर रखा है बिलकुल एकदम full clear है तो हम यह कहेंगे कि liquid का जो expansion हो जाएगा मतलब VL-डेस जो होगा वो होगा वी नोड इंटू 1 प्लस गामा L डेल्टा टी यह बात सही और इस तरह से मैं अगर इ इस हो जाएगा हमारे पास वी नोड इंटू 1 प्लस गामा सी डेल्टा टी यह बात clear है तो अब एक काम करते हैं कि यह पता करना है अगर हमें कि पानी ढूला यह पानी नहीं ढूला यह अगर अपने को पता करना है तो हम कैसे करेंगे किसा डेल्टा वी की वेल्टा वी की वेल्टा टी मतलब यह कि भहिया VL- माइनस VC- की वेल्टा क्या है तो यह कितने आ रही है रेखो ध्यान से तो यह अपने पास हो जाएगा कितना V node into 1 plus gamma L delta T ठीक है और minus V node into 1 plus gamma C delta T अगर आप इन दोनों को minus करेंगे तो भाइस आप V node से V node कट जाएगा तो आपके पास answer आजाएगा V into delta T निकाल लिए अपने तो V delta T into gamma L minus gamma S ठीक है यह आपका volume का change आजाएगा ठीक है बच्चे आपको रटना रटना नहीं है यह मैंने आपको concept बताया है ठीक है तो यह आपका change in volume आजाएगा अब अगर मान लो change in volume मतलब gamma L is equal to gamma S हुआ तो आप क्या बलोगे gamma L is equal to gamma S है मतलब कि यह 0 हो जाएगा तो हमारा पास वैसे की वैसा situation रहेगा जैसा initial था मगर अगर मगर अगर मान लो कि gamma L जादा है gamma S से ठीक है liquid का expansion जादा है coefficient of liquid expansion जादा है S compare to gamma S तो आप क्या बोलोगे बच्चे जल्दी बताओ तो यह हम यह बोलेंगे सर जो हमारा volume है liquid का वो जादा expand करेगा इसलिए जो पानी होगा वो बाहर आ जाएगा तो मतलब situation नहीं सी बनेगी कि सर पानी मतलब इसके अंदर से पानी जो है gamma S से ठीके तो क्या होगा तो हम यह बोलेंगे सर हमारा जो पानी है न वो थोड़ा सा नीचे हैट तर चल जाएगा ठीके मतलब इसके अंदर कुछ हमें gap नजाराने लगीगी सर बात clear है क्या तो इस case में जो पहला वाला case था ना बच्चे इस case में वो पुछेगा कि बताओ कितना पानी ढूल गया दूसरे case में पुछेगा कि कितनी हाइट उसमें कम हो गई वो यह पुछेगा और तीसरे वाला case तो कम पुछे जाएगे तीसरे वाले case आपके बस क्या होगा कि gamma L is equal to gamma S हो मतलब कि जिसा situation अभी था बिल्कुल वैसे के वैसा बना रहेगा clear है क्या चलिए I hope कि आपको यह पूरा समझ में आया है तो next इसी के उपर में थोड़ा सा और आगे बताता हूँ कि question और क्या पूछ सकता है देखे दोस्तों मैं अभी जैसे बताया कि यह हाइट के बारे में वह आपसे पूछ सकता है तो चलिए दोस्तों इस हाइट को हम पता करते हैं ठीक है तो क्या बोला हमने question कि अगर हमारे पास इस container का expansion ज़्यादा हो जाए as compared to liquid का expansion है ना तो container ज़्यादा बढ़ेगा तो क्या हो जाएगी liquid के हाइट थोड़ी नीचे दिखाए देगी तो आपसे पूछा जाएगा कि यह delta h क्या है यह delta h क्या है clear चलिए तो दोस्तों अभी अभी हमने जब formula निकाला था वह formula क्या था तो वह आया था delta v is equal to v delta t into gamma l minus gamma s यह formula आया था कि नहीं दोस्तों आप सबको अभी पता होगा कि जो container है वो solid का बना हुआ है तो container की केस्मे में कई बार हमें वो question में gamma is equal to 3 alpha use करने के लिए बोल देता है है ना तो coefficient of linear expansion देकर वो coefficient of volume expansion लगाने के लिए बोलता है तो ठीक हमको पता है कि gamma c is equal to 3 alpha c हो जाएगा है ना यह हमको पता है चलिए तो अब हम आते हैं कि यह height किसे निकाली जाएगा तो ध्यान से समझना दोस्तों यहाँ पर volume is equal to area into h है ना हम सबको पता है कि volume is equal to area into height हो जाएगा तो अब अगर मेरा area constant है अब समझना ध्यान से क्रोस sectional area तो दोनों का सेम रहेगा ना बच्चो देखो अगर जितना container बढ़ेगा तो area wise जो है इस liquid ने भी उतना ही area घेरा होगा ना जितना इस container का area होगा तो cross sectional area जो होगा वो दोनों का सेम होगा it means कि a हमारा constant रहेगा तो अगर मेरा volume को में change करूँ मतलब delta v is equal to मैं लिख सकता हूँ क्या a into delta h इसा लिख सकता हूँ तो भी हम यह बोल सकते हैं कि delta h जो होगा वो delta v by a होगा यह बास समझ में आई अब दोस्तों मुझे बताना कि a किसका लेंगे यह liquid का होना चीए कि container का सोच कर बोलू भई liquid तो वही area में आप आएगा liquid का तो वही area होगा जो कि उस container का होगा समझ रहे हूँ तो मतलब यह जो container का area आना चीए हैं पर किसका container का area तो दोस्तों आप ध्यान से सुनना यह question अक्सर पूछा जाता है इसलिए मैं आपको बोलता है बता रहा हूँ one plus two alpha delta t इसा लिख सकता हूँ क्यों बच्चे में वही जैसे मैं gamma c की gamma c is equal to three alpha c लिख सकता हूँ तो beta c is equal to two alpha c भी तो लिख सकते हैं ना तो इसलिए मैंने आपर two beta delta t की जगा one plus beta delta t की जगा two alpha delta t लिख दिया ठीक है तो v by area यह हो जाएगा h इसके हिसाब से ठीक है तो आपका जो answer आ रहा है वो यह है कि delta h is equal to h delta t into into gamma l minus three alpha divided by one plus two alpha delta t लिख रहे क्या यह अपने पास formula बन जाएगा बच्चे यह formula आपको याद नहीं करना है यह बस concept में आपको समझाया है सिखाया है इस concept को आपको समझना है इस concept से दोस्तों जेई में भी कई बार question पूछे गए हैं और need से भी question पूछे जा सकते हैं यह ध्यान रखना ठीक है बड़ा आसान concept है नेट के अंदर भी use हो जाता है और जेई means और जेई advance में भी सब जगह पर यह problem आया है यह बद ध्यान रखना चलिए तो अब हम आगे बढ़ते हैं चलिए दोस्तों तो अब हमारा पूरी तरह से thermal expansion खतम हो चुका है ठेरी lecture no.1 में ही पूरी complete करा दी थी और lecture no.2 में जितना special case हो सकते थे मैंने सारे की सारे cover करा दिये हैं तो अब मैं कुछ questions यहाँ पर ले लेता हूं जो कि IIT और NEET में बहुत अक्सर पूछे जाते हैं और एक आपके पास thermodynamic process से भी पूछा जाता है ठीके तो वह बहुत important है आजकल बहुत trending है वह तो उसको ध्यान से आप सुन लेना है ना मैं आपको यहाँ पर एक दो question करा देत है अम metal road A of length 25 cm of length 25 cm a metal road A of length 25 cm expands by 0.05 cm एक metal road है A ठीके उसका जो length है वह 25 cm और expand हो जाती है वो कितना 0.05 cm ऐसा बोला गया आगे लिखा है when its temperature is raised by raised when its temperature is raised from 0 degree Celsius to 100 degree Celsius लिखिये उसका temperature हमने 100 degree Celsius rise कर दिया आगे लिखा है another road B of length 40 cm another road B of length 40 cm expand by 0.04 cm for the same rising temperature एक B है उसकी length आपको 40 cm दी है और उसमें जो change दिया है वो कितना है? 0.04 cm का ठीके और same rising temperature यह आपको कहा ठीक अब आगे बोला है a third road C of 50 cm length a third road C of 50 cm length is made up of pieces of road A and B placed end to end and expand by 0.03 cm on hitting from 0 degree Celsius to 50 degree Celsius तो दोस्तों इसमें यह कहा गया है कि अब हमने अगर एक road बनाई इस road में कुछ हिस्सा a का है और कुछ हिस्सा b का है तो मानलो यह a का है और इसमें कुछ हिस्सा b का है और यह कहा गया कि a third road C of length 50 cm अगर यह 50 cm की length है ठीक है और इसमें कुछ हिस्सा a का है कुछ हिस्सा b का है इसमें जो expansion होता है वो है कितने का 0.03 cm का तो उन्होंने बोला कि इसमें जो delta T है वो है 50 degree Celsius और यह कहा है question कहा है कि find the each portion of composite road तो आपको पुछा है find each portion of composite road है ना and road C find each portion of composite road C ठीक है C वाले में आपको बताना है कि कितना portion आपने A का और कितना portion B का यूज़ करा है जल्दी से screen pause करो बच्चे और question को सुरू कर दो और अब इसका solution देखना चलिए तो मान लेते हैं कि A का जो length है वो X है तो automatically B का length कितना हो जाएगा 50 minus X इतना तो मानते हो clear है बहुत अच्छे तो दोस्तों पहला जो दोनों data है वो आपको क्यों दिया है आप समझो इस data से आपको पता है क्या निकालने के लिए मिलेगा alpha of A समझ रहे हो है ना जैसे हमको सब को पता है कि delta L is equal to L alpha delta T होता है तो यह हमारा alpha for road A क्या हो जाएगा सर delta L by L delta T और क्या तो यहां पर हम delta L कितना बोलेंगे सर delta L दिया है 0.05 अपान में L कितना है सर 25 cm into delta T कितना है सर 100 solve करो बच्चे से solve करो जालजी से तो यह कितना आ रहा है सर alpha A आ रहा है अपने पास nearly 0.04 अपान में 14 into 100 मतलब 10 to the power 0.05 अपन में 25 है ना यह तो 0.05 अपन में 25 into 100 मतलब 2 into 2 into 10 to the power minus 5 per degree celsius clear यह alpha of A आ गया इसी तरह से बच्चे इस data से alpha of B निकाल लो तो यह alpha of B कितना आ जाएगा सर वही delta L अपन में L alpha delta T तो यह कितना हो रहा है delta L है वही 40 cm 0.04 cm ठीक है यह 0.04 cm इसको थोड़ा और अच्छे से लिए देते हैं और अपन में है L मतलब 40 into delta T मतलब 100 so answer यह कितना आ जाएगा 10 to the power minus 5 per degree Celsius clear तो बैटा अब अपने पास alpha A भी है और alpha B भी है clear तो अब आपको बोला है कि अगर अब हमने कुछ X length A का और 50 minus X length B का ले लिया तो उसमें जो change आता है length में वो 0.03 का है मतलब delta L net आपको दे रखा है delta L net कितना दिया है 0.03 तो delta L net की value बच्छे क्या लिख होगे बताओ क्या लिख होगे तो बोलोंगे सर जो A individual कितना बढ़ेगा प्लस B individual कितना बढ़ेगा तो हम लिखेंगे delta L में X delta L is equal to L alpha delta T मतलब X alpha alpha मतलब 2 into 10 to the power minus 5 delta T तो common निकाल लिया तो X into 2 into 10 to the power minus 5 और यह हो जाएगा 50 minus X into 10 to the power minus 5 यह हो जाएगा दोनों रोड का और बहाल लिख दिया delta T और यह बराबर होना चाहिए 0.03 के आप इसको solve करोगे बच्चे delta T की value कितनी है delta T की value है 50 तो यहाँ पर आप इसको solve करोगे बच्चे आपको X की value सामने दिख जाएगी clear है क्या और आप इसे solve कर लेना ठीक है कर लोगे इतना चलिए तो यह question है जो कि इसे आपको समझ में आ गया होगा कि इस तरह से अपन solve करते हैं अपने thermal expansion में बच्चे जादा कुछ formula ही ही नहीं है ना जड़ा से formula है बिलकुल है ना कि length में कितना change volume में कितना change area में कितना change बस है ना उसे के साब से चीज़े बनी हुई है ठीक है चलिए अब next अपन करते हैं question next question देखिए तो next question लिखेगा सब लोग जो कि बहुत important है और जैसे कि मैं आपको बताया कि IIT में बहुत ज्यादा famous है इंफेक्ट जैई immense में भी और जैई advance में भी किसना किसी रूप में यह दे देगा आप लोगों को यह ध्यान रखना है ना बहुत ही ज्यादा famous question है यह जो मैं अब कराने जा रहा हूं और हाँ नीट को भी मत भूलो क्योंकि नीट में भी अक्सर पूछा जा रहा है trending question है यह बहुत important question है ठीक है trending है यह तो ध्यान से सुनो question यह है पहले तो question लिख लो an ideal gas undergoes a thermodynamic process लिखो an ideal gas undergoes a thermodynamic process given by p square v cube is equal to constant given by p square v cube is equal to constant then calculate volume expansion of gas then calculate coefficient of volume expansion of the gas then calculate coefficient of volume expansion of the gas क्या पता करना है volume expansion of the gas coefficient of volume expansion of the gas for this process as a function of time है ना आपको यह as a function of time नहीं as a function of temperature as a function of temperature बताना है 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 ना तो बच्चे आपको गामा गेस के लिए as a function of temperature बताना है ठीक है एक बार खुद से एक बार ट्राय कर लो question में फिर से बढ़ा देता हूं अइडियल गेस अंडर्गोज अ थर्मडायनमिक प्रोसेस गीवन बाई P स्कूर्ड वी क्यूब इस इकल्टो कॉंस्टेंट क्यालेट कोफिशेंट अप वोल्यूम एक्स्पैंशन अप गेस for this process as a function of temperature clear एक बार सब लोग try कर लो screen post करो और अब इसका solution देखो चलिए तो दोस्तों आपको निकालना है भी गेस के लिए गामा है ना किछ से निकालें होअगो तो एक काम करते हैं अफरो हम्हें सबको पता है कि DV is equal to होता है वी डिल्टा टब् Is गल्टो क्या होता है जिससे हम बोलते ना डिल्टा वी इसकल वी गामा वी डिल्टा ट हो जैगार जिसके ळिल्टा लिख सकते हैं तो अगर मुझे गामा चाहिए न दोस्तों गामा के लिए भाइया हमें वन पाउंड में वी इंटू डीवी बाई डीटी चाहिए होगा तो देखो वन अपान वी तो ठीक है मगर यह चाहिए कि अपने को डिफरेंशल फॉर्म में चाहिए पड़ेगा मतलब डीवी बाई डीटी संथिंग ठीक है अब दोस्तों पहली बात यहाँ पर क्या बोली गई है कि एन आइडियल गेस अंडर गोज तो यहां बोलाए एन आइडियल गेस तो मतब हम pv's yn Michaels यूज कर सकते है the którą कौम करो हमें यहां पर अगर तुम इसवाले को देखोगे किसको इसको हो इसको इसको देखोगे ठीके सिस वाले फॉर्म को तो यहां पर हमें वोल्यूम अगर टेंप्रेचर के function में मिल जाए तो मैं differentiate करके अपना gamma की value निकाल सकता हूँ दोस्तों ठीक है तो कोशिश करूँगा मैं अभी कि मुझे volume as a function of temperature मिले ठीक है तो मैं pressure को eliminate कर दूँगा तो मैं pressure को eliminate करना है तो मैं क्या बोल सकता हूँ कि pressure की जो value है वह हम लिख सकते हैं कितना proportional to T square अपन में V square into V cube is equal to constant है ना यह हम बोल सकते हैं भई एनर तो एक constant है और यह constant यहाँ पर अगर आप ऐसा लिखते हो कि P is equal to NRT by V लिखते हो और एनर तो constant है तो वो तो constant में ही चले जाएगा ना बास समझ में आ रही है क्या चलिए तो फिर अब इसके आगे बढ़ते हैं हम फिर है ना तो इसको अगर हम cut करें तो यह कितना हो जागा देखो T square V is equal to constant clear है T square V is equal to constant तो क्या मैं यह बोल सकता हूं कि V जो होगा हमारे पास वो होगा constant को अगर मैं के बोल देता हूं constant को अगर के बोल दें तो V is equal to K by T square बन गया तो देखो बच्चे जो मुझे चाहिए तो वो मिल गया कि V is a function of temperature clear अब मैं इसको differentiate कर दूँगा है ना अब हम अपना वो differentiate वाला दिमाग दोडाएंगे काम खतम हो जाएगा तो DV by DT is equal to है ना अब हमारा अंसर आने वाला देखो DV by DT मिल गया तो मेरे काम हो जाएगा सभी बात है तो भी हम बोलेंगे DV by DT is equal to यह हो जाएगा K into यह हो जाएगा minus का 2 upon T cube clear है क्या तो हमने DV by DT निकाल लिया आप एक काम करूँ इसको 1 by V से डिवाइड मार दो तो आपका गामा बन जाएगा यह ना तो यह गामा बन गया तो 1 by V से डिवाइड मारा तो 1 by V से डिवाइड मानना पड़ेगा और V की value यहां पर डाल दो तो यह हो जाएगा T square by K clear है तो यह देखो K ने K को मार दिया और T square से यह कट जाएगा तो आपका अंसर आजएगा मानस 2 by T और यही उसका अंसर है clear है क्लियर है क्या यही इसका अंसर है तो बस इस तरह से हमें दिमाग लाखे करना पड़ता है बच्चों क्या करा हमने बड़ा असान था उसने यह वाला function दिया हुआ है तो हमने सबसे पहले तो समझा कि हमें गामा निकालना है और गामा निकालना है तो हमारे पास कुछ इस तरह से differential form आ रहा है तो अब हमने क्या करा इसके लिए पहले तो volume as a function of temperature ढूंडा तो pv is equal to nrt का use करते हुए हम यहाँ पर volume as a function of temperature ढूंड लिए अब इसको differentiate करा और answer आ गया simple ठीके तो इसी तरह से बच्चे यह question पूछा जाता है I hope कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा और अगले बार अब जब यह IT में आएगा या NEET में आएगा तो आप इसको बिलकुल भी नहीं छोड़ोगे clear और इसको बहुत ही important करके लिख देना ठीक है चली दोस्तों तो आज का lecture हम यही पर समाप्त करते हैं बाकी